नमस्कार दोस्तों, आज आपको अंब्रेला सिलाई मशीन के बारे में धागा डालने से संबंधित एक छोटी सी जानकारी देंगे। क्या आप भी अपनी सिलाई मशीन में गलत धागा डालते हैं जिसकी वजह से सिलाई के अंदर नीचे गांठ बन जाती है या गुंडी दे देती है या फिर कई बार धागा भी तोड़ देती है? तो इस समस्या से बचने के लिए आज आपको सिखाएंगे कि किस प्रकार आप धागे को डालें ताकि मशीन है जो अच्छी सिलाई करे और सिलाई में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना हो। तो मैं सबसे पहले आपको धागा डालकर दिखा देता हूं कि कैसे इस सिलाई मशीन में आपको धागा डालना है। तो धागा डाल लेता हूं मैं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं किस प्रकार धागा डाला मैंने यहाँ पर। आप क्या करते हैं, यहाँ से सीधा इसके अंदर ले आते हैं और इसके अंदर ले आते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर लिया धागा। इसका कारण भी बताऊंगा मैं। और इसके अंदर धागा ना डालें, ये भी धागा डालने के लिए, ये भी धागा डालने के लिए दिया गया है, जो एक सरिया का छोटा सा गुंडी बनाई गई है, लेकिन इसमें धागा डालेंगे आप तो कई बार इसके ऊपर बंट खा जाता धागा और इसमें फंसकर धागा बार बार मशीन तोड़ती रहती है। लेकिन इसमें कभी भी धागा ना डालें, सिर्फ ये नीचे दिया हुआ ना एक पेच, इसके अंदर ही डालें यहाँ को। और यहाँ डालने का सबसे बड़ा कारण दोस्तों ये है कि यहाँ से सीधा डायरेक्ट धागा लेंगे तो धागे में कई बार बड़ हो जाता है। इस प्रकार देख सकते हैं ये गुंडी सी बन गई है और ये सीधी गुंडी यहाँ को होकर के इसके अंदर पेच के अंदर चली जाती है और फिर ये पेच चौड़ा हो जाता है हमारे, और तो नीचे फिर मशीन गांठ बना देती है, क्योंकि डबल धागा इसके अंदर जाएगा तो फिर नीचे गांठ बनेगी। तो यहाँ से धागा ले सकते हैं आप, या फिर एक छोटा पेच है यहाँ पर, इसको लूज करके इसके अंदर से भी घुमा करके इस प्रकार यहाँ डालें और यहाँ नत्थी में, और इसको अलग छोड़ दें, इस बिचली वाले में धागा ना डालें, सीधा डायरेक्ट यहाँ डालें और सुई में। तो इस प्रकार आप धागा डालेंगे तो आपकी सिलाई हमेशा सही आएगी, कभी भी मशीन धागा नहीं तोड़ेगी। धागा डालने की गलती की वजह से जो भी प्रॉब्लम है वो कभी नहीं होगी। आशा करता हूँ आपको ये छोटी सी ट्रिक पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching video.